हेंडसाइट एक लग्जरी है। खेल में यह आमतौर पर एक बड़ी, निराशाजनक हार के बाद आता है। भारतीय कोच रवि शास्त्री अब महसूस करते हैं कि समस्याएँ मध्यक्रम में थीं और उन्होंने इस बात को पॉइंट किया कि यही भारत की सेमीफ़ाइनल में हार का सबसे बड़ा कारण है। भारत की 2017 लंदन में चैंपियंस ट्रॉफी के फाइनल में हार के बाद चेतावनी के संकेत तभी मिल गए थे, फिर भी ज़्यादा कुछ नहीं किया गया, या शायद ऐसा कुछ भी नहीं था जो किया जा सकता था। बल्लेबाजों द्वारा कोशिशें की गई, उनको चेक किया गया और बाहर कर दिया गया। ज़्यादातर खिलाड़ी समय लेते हैं। फिर भी एक को लगा कि अजिंक्य रहाणे वह खिलाड़ी हैं जो नॉकआउट के दौरान मिडिल आर्डर में मजबूती दे सकते थे। पूर्व भारतीय कप्तान और बल्लेबाज दिलीप वेंगसरकर ने भारत की worldcup टीम चुनते समय पहले चेतावनी देते हुए कहा था, मुझे लगता है कि प्रतिभाशाली और अनुभवी अजिंक्य को नजरअंदाज करके भारतीय चयनकर्ता बहुत गलत कर रहे हैं। वो England की कंडीशन में एक शानदार बल्लेबाज है और एक बेहतरीन फील्डर भी हैं। अजिंक्य मिडिल आर्डर को मजबूती देंगे और एक बहुत ही जरूरी सलामी बल्लेबाज के रूप के विकल्प में भी है, क्योंकि उन्हें ओपनिंग का अनुभव है और साथ ही साथ नंबर चार पर बल्लेबाजी करने का भी अनुभव है। और अब रवि शास्त्री ने द हिंदुस्तान टाइम्स को दिए एक इंटरव्यू में कहा है कि मिडिल आर्डर वास्तव में एक समस्या थी। हेंडसाइट में, हाँ, हमें मध्यक्रम में एक ठोस बल्लेबाज की जरूरत थी, लेकिन अब यह भविष्य के लिए कुछ है। यह एक ऐसी स्थिति है जो हमेशा हमें समस्याएँ दे रही है, लेकिन ऐसा नहीं हो सकती कि हम इसमें सफल ना हो। राहुल वहां थे लेकिन फिर शिखर धवन चोटिल हो गए, तब विजय शंकर वहां थे और फिर वो भी चोटिल हो गए। हम इसे कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। फिर भी युवाओं के लिए मजबूती का त्याग किया गया और अंत में worldcup था।